जो मेरे भाई स्टोर कीपर हैं, आज उनके लिए बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि आप डेली मेरे से मैसेज करके पूछते थे कि सर स्टोर कीपर का डिमांड कब आएगा, स्टोर कीपर का इंटरव्यू कब आएगा। तो जो मेरे भाई स्टोर कीपर हैं और स्टोर कीपर के काम से गल्फ कंट्री में जाना चाहते हैं, तो आज ये वीडियो खास आपके लिए होने वाला है। तो जो मेरे भाई स्टोर कीपर हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और साथ में एक और डिमांड जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा पूछते हैं, वो है पेंटर फोरमैन का डिमांड। तो जो मेरे भाई पेंटर फोरमैन है, वो इस वीडियो को सब लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो मेरे भाई स्टोर कीपर है और स्टोर कीपर के काम से विदेश में जाना चाहते हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज बेसिकली मैं तीन डिमांड के बारे में बताऊंगा, लेकिन एक डिमांड हेल्पर है, वो मैं अपने हर वीडियो में आपको बताता हूं। तो हेल्पर आज कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो ट्रेड इंपॉर्टेंट है वो दो ट्रेड है। पहला ट्रेड है स्टोर कीपर और दूसरा जो ट्रेड है वो है अपना पेंटर फोरमैन। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों, सऊदी के लिए बहुत जल्द ये एक इंटरव्यू आने वाला है। उस इंटरव्यू का कंपनी का नाम मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, लेकिन इतना आपको कंफर्म बता दे रहा हूं कि सऊदी से बहुत जल्द एक इंटरव्यू आने वाला है, जिसके अंदर हमें चाहिए स्टोर कीपर और पेंटर फोरमैन। और ये इंटरव्यू चलेगा दिल्ली डायनामिक हाउस में। अभी क्लाइंट का डेट क्लियर नहीं हुआ है, तो जैसी डेट क्लियर होगा मैं एक नेक्स्ट वीडियो में आपको डेट भी बता दूंगा कि किस डेट को आपको दिल्ली डायनामिक हाउस में आना है। अब करते हैं हम सैलरी की बात कि पेंटर फोरमैन को या एक स्टोर कीपर को कितनी सैलरी मिलेगी। दोस्तों, अगर हम स्टोर कीपर की बात करें तो स्टोर कीपर की जो सैलरी है वो है दो हज़ार सऊदी रियाल बेसिक सैलरी, और 200 सऊदी रियाल मिलेगा आपको फूड अलाउंस, यानी कि खाने का 200 अलग से आपको मिलेगा। तो टोटल जो आपकी सैलरी हो गई वो हो गई 2200 सऊदी रियाल। ऐसी दोस्तों अगर हम पेंटर फोरमैन की बात करें तो एक पेंटर फोरमैन की जो सैलरी है वो है 2000 Saudi riyal, 200 food allowance painter foreman को भी मिलेगा, तो टोटल सैलरी हो गई 2200 सऊदी रियाल। तो दोस्तों काफ़ी लंबे समय से ये दो ट्रेड का वेट किया जा रहा था और बहुत सारे भाई मेरे से पूछते थे यूट्यूब पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे कि सर स्टोर कीपर की डिमांड कब आएगा, स्टोर कीपर का डिमांड कब आएगा, स्टोर कीपर का डिमांड क्यों नहीं आ रहा है। तो दोस्तों फाइनली सऊदी से स्टोर कीपर का डिमांड आ गया है। हाँ, थोड़ा हमें वेट करना पड़ेगा क्योंकि क्लाइंट्स के डेट इतनी जल्दी नहीं मिलते हैं, क्योंकि क्लाइंट्स जो हैं वो बिजी रहते हैं, उनके अपने खुद के प्रोजेक्ट्स होते हैं। उसके बाद से वो अपना समय देखते हैं कि वो इंडिया में कब आ सकते हैं। तो जैसे ही क्लाइंट का डेट फिक्स होगा, इंटरव्यू का शेड्यूल फिक्स होगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको डेट भी बता दूंगा। लेकिन ये डेट कंफर्म हो गया है, एक चीज़ पर कंफर्म हो गया है कि इंटरव्यू जो है पेंटर फोरमैन और स्टोर कीपर का जरूर चलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको डेट भी बताऊंगा। फिलहाल अच्छा, तीसरा जो ट्रेड है वो है हेल्पर का। तो जो मेरे भाई हेल्पर है वो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों जो हेल्पर की सैलरी है वो है 900 plus food plus over time. तो काफ़ी दिनों बाद ऐसा डिमांड आया है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो जितने भी मेरे स्टोर कीपर भाई हैं वो अपने डॉक्यूमेंट्स को रेडी कर लें, अपने डॉक्यूमेंट को तैयार कर लें, ताकि जैसी डेट क्लियर हो फटाफट आप दिल्ली डायनामिक हाउस में आएँ और इंटरव्यू दें और अपना वीज़ा प्रोसेस करके सऊदी में जाएँ स्टोर कीपर के काम में, क्योंकि ऐसे डिमांड्स बहुत कम आते हैं। और दोस्तों जो स्टोर कीपर है ये ट्रेड बहुत ही अच्छा है, हालांकि बहुत कम डिमांड आता है इसका, लेकिन डिमांड आया है तो इस मौके को आप मिस ना होने दें, ध्यान रखें। तो दोस्तों फिलहाल वीडियो में सिर्फ इतना। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।